Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको टू थ्री ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी ए लाइन की Frock बनाना सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने 50 सेंटीमीटर प्रिंट और 50 सेंटीमीटर प्लेन फैब्रिक लिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर Frock के लिए हमने दो पीस ले लिए हैं जिसकी लेंथ 17 इंच है और चौड़ाई में ये 21 इंच है। अब हम इसको यहाँ पर डबल करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर हमें इसका फाइव इंच रख लेना है। आर्म होल की लेंथ हमें इसकी 5.5 इंच रख लेनी है। चेस्ट हम इसकी 7.5 इंच रख लेते हैं। आर्म होल में हम इसके गोलाई कर देते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ से हमें इसकी टू इंच रखनी है और लेंथ में हमें इसको थ्री इंच रखना है। इसमें हम गोलाई कर लेते हैं। वेस्ट लाइन हम इसकी 4.5 इंच रख लेते हैं और वेस्ट हमें सेवन इंच रखनी है। अब ऊपर से हम नीचे की साइड को तिरछा करते हुए निशान इस पर लगा लेते हैं। यहाँ से 1.5 इंच का हमें निशान लगा लेना है और इसमें ऐसे करते हुए गोलाई कर लेनी है। इससे Frock साइड से लटकती नहीं है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। शोल्डर पर से हमें हल्का सा ढालदार कटिंग करना है क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे इसकी फिटिंग अच्छी आती है। दोनों पीस हमारे यहाँ पर कट चुके हैं। अब एक पीस को हम इसमें से अलग कर देते हैं और एक पीस में से बैक नेक कट कर लेते हैं, जिससे बेबी को पहनाने में परेशानी ना हो। टू इंच का बैक नेक हमने कटिंग किया है। ये हमने स्ट्रिप ले ली है टू एंड थ्री इंच की। बीच से हम इसको टू इंच कटिंग कर लेते हैं और यहाँ पर रखकर हम इसको लगा लेते हैं। ये Frock का हमारा फ्रंट पीस है, इसको हमें डबल कर लेना है और बीच से हम इसको कटिंग कर लेते हैं। बीच में हमें इसके डिज़ाइन लगाना है, इसलिए हमने दोनों पीस अपने काट लिए हैं। ये हमने यहाँ पर स्ट्रिप ली है जिसकी चौड़ाई 2.5 इंच है और लेंथ में भी ये 2.5 इंच है। इसको हमें ऐसे डिज़ाइन बनाकर यहाँ पर रखकर लगा लेना है। ये हमने दो फ्रिल ले लिए हैं जिसकी लेंथ सिक्स एंड फोर्टी फोर इंच के, सिक्स इंच ये ऐसे है और इस तरीके से लेंथ में ये फोर्टी फोर इंच है। आपका फ्रिल अगर कम हो तो आप उसमें दूसरा फैब्रिक जोड़कर उसको लंबाई में ज़्यादा कर सकती हैं। एक साइड से हमें इसको फोल्ड करना है और एक साइड में हमें इसकी चुन्नटें डाल लेनी है। दोनों फ्रिल हमारे सेम इतने ही हैं। ये रेब की पाइपिंग ली है हमने 1.5 इंच की आर्म होल में और नेक में लगाने के लिए।
अब ये यहाँ पर हम सबसे पहले अपना बैक नेक तैयार कर लेते हैं। स्ट्रिप को हमें ऐसे करते हुए यहाँ पर रख लेना है। अब उसके दूसरी साइड में भी हमें ऐसे ही इस पर सिलाई लगा देनी है। बीच से हम हल्का सा इसको कट कर लेते हैं। सभी फैब्रिक इसके नीचे की साइड को करते हुए इसके ऊपर किनारे पर हम सिलाई लगा लेते हैं, जिससे स्ट्रिप हमारी बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाती है और इसको मोड़ने में परेशानी नहीं होती है। अब हम इसको इस साइड को फोल्ड कर लेते हैं और यहाँ से हमें इसको फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। नीचे की साइड से हमें इसको चौकोर कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर स्ट्रिप हमारी लगकर कितनी प्यारी सी ये तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं नेक इसका कितना प्यारा सा बन गया है। ये हमारी डिज़ाइनिंग पट्टियाँ हैं, इनको हम ऐसे करते हुए फोल्ड कर लेते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। सभी पट्टियाँ हमें अपनी ऐसे ही फोल्ड कर लेनी है और एक दूसरे के ऊपर थोड़ा सा रखते हुए इस पर सिलाई लगाकर हमें इसकी लेस तैयार कर लेनी है। अब हम इसका एक्स्ट्रा फैब्रिक काट देते हैं। अब अपने एक Frock के पीस पर हम इसको रख लेते हैं और इसको इस पर रखकर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर हमने अपना पीस तैयार कर लिया है। अब हम अपने दूसरे पीस को भी यहाँ पर ऐसे करते हुए रख लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। दोनों पीस हम अपने एक दूसरे के साथ जोड़ लेते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी प्यारे प्यारे से डिज़ाइन की वीडियो हमने अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप चैनल पर से उनकी कटिंग एंड stitching भी देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। दोनों पीस हमने अपने डबल करके रख लिए हैं। अब हम बैक पीस को नीचे कर लेते हैं और उसके ऊपर अपना फ्रंट पीस रख लेते हैं। फ्रेंड्स, इसमें हमने डिज़ाइन जो डाला है तो इसका बैक पीस थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो गया है और फ्रंट पीस थोड़ा सा कम हो गया है। तो दोनों पीस को हम काट कर बिल्कुल बराबर कर लेते हैं। नेक भी, फ्रंट नेक भी हमारा थोड़ा सा कम हो गया है, इसको भी हम बराबर कर लेते हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा यहाँ पर हमारा डिज़ाइन लग गया है। अब हम दोनों शोल्डर अपने मिला लेते हैं और शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। डबल सिलाई यहाँ पर हमें लगा लेनी है। फ्रंट आर्म होल में हम हल्की सी गहराई कर लेते हैं। अब ये हमें अपनी पाइपिंग लगानी है। इसको हमें हल्का हल्का सा सब जगह से खींचना है और बैक साइड से हमें अपनी पाइपिंग लगानी है और फ्रंट साइड को पाइपिंग को पलट लेना है। ये देखिए यहाँ पर पाइपिंग हमने अपनी लगा ली है। अब हम इसको ऐसे करते हुए फ्रंट साइड पर पलट लेते हैं।
इस तरीके से आप पाइपिंग लगाएंगी तो आपकी पाइपिंग बहुत ज़्यादा प्यारी शेप की बनकर तैयार हो जाएगी। पाइपिंग के अंदर की सिलाई भी हमें बिल्कुल बराबर लेनी चाहिए, जिससे हमारी पाइपिंग की शेप अच्छी आती है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, बैक और फ्रंट साइड से हमारी सेम इतनी ही पाइपिंग हो रही है। नेक में भी और आर्म होल में भी हमने ऐसे ही पाइपिंग लगाकर अपनी तैयार कर ली है। अब ये हमारा फ्रिल है, इसमें चुन्नटें डालकर हम Frock के घेरे के बराबर इसको कर लेते हैं। पूरे फ्रिल में हमने ऐसे ही चुन्नटें डालकर तैयार कर ली है और Frock के घेरे के बराबर हमें इसको कर लेना है। अब हम अपनी Frock को यहाँ पर फ्रिल पर रख लेते हैं और इस पर फ्रिल और Frock दोनों एक साथ जोड़कर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा फ्रिल लगकर तैयार हो गया है। कितनी प्यारी सी इसकी शेप आ गई है। अब सभी फैब्रिक हम इसके नीचे की साइड का Frock की साइड को कर लेते हैं और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेते हैं, जिससे ये बहुत अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ये देखिए फ्रिल यहाँ पर हमारा लगकर तैयार हो गया है और डिज़ाइनिंग भी इसकी काफ़ी प्यारी बन गई है। ऐसे ही हमने बैक साइड में भी फ्रिल लगा लिया है। अब हम अपनी साइड की फिटिंग इसमें कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आप अपनी बेबी के मेजरमेंट के हिसाब से भी फिटिंग थोड़ी सी कम या ज़्यादा इसमें लगा सकते हैं। दूसरी साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई इस पर ऐसे ही लगाकर इसको यहाँ से तैयार कर लेना है। दोनों साइड में हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। अब हम इसका नीचे का घेरा फोल्ड कर लेते हैं। नीचे का घेरा बारीक किनारी सी हमें मोड़कर फोल्ड करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर घेरा हमने मोड़ लिया है। Frock हमारी बनकर कितनी प्यारी सी तैयार हो गई है। फ्रेंड्स, ये frock टू थ्री ईयर बेबी के लिए है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।